हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। आज हम बात करेंगे दोस्तों रेलवे की तीन भर्तियों के बारे में। इन तीनों भर्तियों के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल और फीमेल यानी कि महिला एवं पुरुष दोनों ही दोस्तों आज की भर्तियों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों भर्तियों की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्तियों से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे रेलवे की तीन भर्तियों के बारे में। दोस्तों तीनों भर्तियों के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल और फीमेल दोनों ही दोस्तों आज की भर्तियों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पहली भर्ती है दोस्तों रेल मंत्रालय की, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की दोस्तों तीनों भर्तियां हैं। इसमें सैलरी की बात करें तो आपको बहुत ही अच्छी सैलरी दी जाएगी। आपको सेवन सेंट्रल पे कमीशन के हिसाब से सैलरी दी जाएगी, लेवल एक की, लेवल दो की, लेवल तीन की और लेवल चार की। फीस की बात करें तो जनरल अनरिजर्व के लिए पाँच सौ रुपये फीस है, एस सी एस टी तथा वुमेन के लिए दो सौ पचास रुपये फीस है। फीस का भुगतान दोस्तों आपको ऑनलाइन करना है। दोस्तों इस भर्ती के लिए ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो गया और इसकी लास्ट डेट है 25 अप्रैल 2022। जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। इसका लिंक मैंने दे रखा है। दोस्तों वैकेंसीज की बात करें तो इसमें भर्ती हो रही है क्लर्क कम टाइपिस्ट की, टेक्नीशियन की एंड अदर पोस्ट की। बेसिकली इसमें ग्रुप सी पोस्ट की भर्ती है दोस्तों। और आयु सीमा की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो 18 साल से 25 साल तक वाले कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। एक सात दो हज़ार बाईस इसके लिए क्रूशियल डेट है दोस्तों। और क्वालिफिकेशन की बात है जहाँ तक दोस्तों तो इसकी भर्ती के लिए बारहवीं पास तथा ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन भी होनी चाहिए दोस्तों। और इस भर्ती का लोकेशन है नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे यानी कि गोरखपुर की ये भर्ती है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं भर्ती नंबर दो के बारे में। ये भर्ती भी दोस्तों रेलवे की है, भारतीय रेलवे की है और इस भर्ती के लिए भी मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो इसमें तीन सौ चौहत्तर वैकेंसी है दोस्तों। सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको एज पर रूल्स दिया जाएगा। जहाँ तक फीस की बात है तो जनरल तथा ओबीसी के लिए एक सौ रुपये फीस है। S C S T P S और वुमेन के लिए फीस एग्जेम्प्टेड है। फीस का भुगतान दोस्तों आपको ऑनलाइन करना है। दोस्तों इस भर्ती के लिए भी अप्लाई होना कल की डेट से शुरू हो चुका दोस्तों और इसकी लास्ट डेट है छब्बीस चार दो हज़ार बाईस। जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इस भर्ती में आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा दोस्तों, आपका मेरिट बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए अप्लाई मोड है दोस्तों ऑनलाइन, इसके लिए मैंने लिंक दे रखा है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस भर्ती के लिए दसवीं पास वाले कैंडिडेट और आईटीआई वाले कैंडिडेट दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। यदि आपने दसवीं पास कर रखा है तो भी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
और यदि आपने आईटीआई कर रखा दोस्तों तो भी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दोस्तों भर्ती हो रही है आईटीआई तथा नॉन आईटीआई अप्रेंटिस की इसमें भर्ती है दोस्तों। और इसमें दोस्तों पोस्ट के नाम है, ट्रेड के नाम है fitter, carpenter, painter general, machinist, welder, G and E तथा इलेक्ट्रीशियन। ज़्यादा आयु सीमा की बात है तो नॉन आईटीआई वैकेंसीज के लिए 15 साल से 22 साल तक एज लिमिट है तथा आईटीआई वैकेंसीज के लिए 15 साल से 24 साल तक एज लिमिट रखी गई है। और इस भर्ती का लोकेशन है दोस्तों बनारस रेल इंजन कारखाना। इस भर्ती के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं भर्ती नंबर तीन के बारे में। ये भर्ती भी दोस्तों भारतीय रेलवे की है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की होने वाली दोस्तों ये भर्ती है। और इसमें जहाँ तक आयु सीमा की बात है तो 18 साल से 32 साल तथा 18 साल से 35 साल तक वाले कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। कैटेगरीज वाइज आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो दोस्तों इसमें बहुत बड़ी भर्ती होने वाली है, 19,500 से भी ज़्यादा इसमें वैकेंसी है दोस्तों। ज़्यादा सैलरी की बात है तो आपको बत्तीस हज़ार पाँच सौ से लेके पिचहत्तर हज़ार रुपये तक सैलरी दी जाएगी। और जहाँ तक फीस की बात है तो इस भर्ती में दोस्तों आपको दो सौ पचास रुपये से लेके पाँच सौ रुपये तक फीस का भुगतान करना पड़ेगा। फीस का भुगतान आप ऑनलाइन कर सकेंगे दोस्तों। जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो दोस्तों इस भर्ती में कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट भी होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे दोस्तों आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं वैकेंसीज के बारे में कि इस भर्ती में कौन कौन सी पोस्ट के लिए भर्ती होगी दोस्तों। तो इसमें दोस्तों पोस्ट के नाम है goods guard, TC, TTE, clerk cum typist, inquiry cum reservation clerk, technician के वेरियस ट्रेड्स के दोस्तों ये भर्ती होने वाली है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों इस भर्ती के लिए दसवीं पास, बारहवीं पास, ग्रेजुएट, आईटीआई तथा डिप्लोमा होल्डर अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती में जाता है इंपॉर्टेंट डेट्स की बात है तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में प्रकाशित होने के 30 दिन के अंदर दोस्तों आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती के लिए बहुत सारी कैंडिडेट वेट कर रहे थे कि भर्ती कब आएगी। दोस्तों एक खुशखबरी है कि भर्ती दोस्तों अप्रैल या मई के महीने में आ सकती है। जैसे ही दोस्तों ये भर्ती आती है तो सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप रेलवे की वेबसाइट डेली बेसिस पे चेक कर सकते हैं, नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। वहाँ पे दोस्तों आपको अप्लाई करने के लिए लिंक भी मिल जाएगा। और जैसे दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड फर्दर इन्फॉर्मेशन कोई आती है तो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। इस भर्ती का लोकेशन होगा दोस्तों ऑल इंडिया। तो गाइज ये था सौ डिटेल आज की भर्ती का। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों thank you so much video देखने के लिए।